Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ हैवी स्टोन वर्क की साड़ी का रीयूज़ आइडिया शेयर करने वाली हूँ। ये सारे स्टोन जो है इसको पेस्ट करके लगाया हुआ है, तो बहुत ही लाइट वेट साड़ी है।
तो ये
बहुत साल पुरानी साड़ी है और बहुत ही सुंदर साड़ी है। इसको मैं आज रीयूज़ करूँगी। तो ये जो बॉर्डर लगे हुए हैं इनको और ये जो बीच बीच में ये जो पैच वर्क बने हुए हैं इनको आराम से अनस्टिच कर सकते हैं। तो इसको मैं पहले अनस्टिच कर लूँगी। तो ये देखिए बीच बीच में प्लीट एरिया में भी ये स्टोन लगे हुए हैं और पैच वर्क भी यहाँ पर इसका डिज़ाइन है। फ्रेंड्स, चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें इस तरह की आने वाले वीडियो को देखने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो पहले सबसे पहले मैंने लाइनिंग को लिया है, यहाँ पर सांतून का फैब्रिक लिया है मैंने, तीन मीटर फैब्रिक लिया है पूरा इस ड्रेस को बनाने के लिए। तो सबसे पहले फोर फोल्ड में इसको मैंने बिछाया है और ऊपर से एक सीधी लाइन डालते हुए इसको सीधा कर लिया। इसका विड्थ जो होगा चेस्ट का फोर्थ पार्ट प्लस मार्जिन के साथ मैंने यहाँ पर लिया है। शोल्डर को यहाँ पर 7.5 इंच पे मार्क करूँगी। हाफ इंच शोल्डर डाउन करके एट इंच पे आर्म होल की मार्किंग किया है। तो इस लाइन को सीधा कर लिया। अब चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे यहाँ पर और डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे। डेढ़ इंच का मार्जिन लेते हुए बैक आर्म होल का शेप देंगे यहाँ पे और वन इंच पे फ्रंट आर्म होल का शेप देंगे। चेस्ट का जहाँ पे मार्किंग किया है वहीं से थ्री इंच की नीचे की ओर ओवर बस की मार्किंग करेंगे। ओवर बस का फोर्थ पार्ट लेते हुए डेढ़ इंच का मार्जिन। यहाँ पर मैंने नेक की विड्थ लिया है थ्री इंच पे और इस पॉइंट को शोल्डर डाउन किया है, वहाँ पे मिलाएंगे। अपर बॉडी पार्ट का जो है चोली का पार्ट मैंने यहाँ पर फिफ्टीन इंच लिया है और फिफ्टीन इंच पे वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे, डेढ़ इंच का मार्जिन लेते हुए इसको सीधा कर लेंगे। अब इसको कट करेंगे हम। अंदर वाला पोर्शन को मैंने यहाँ पर निकालते हुए बैक साइड के लिए इसको रख लेना है। अब ये वाला पोर्शन हमें फ्रंट के लिए लेना है, तो इसको मैं फ्रंट का आर्म होल का शेप दूंगी।
एक और इसी तरह एक पोर्शन मैं कट करूँगी हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए नीचे की तरफ। तो ये देखिए मैंने इसको कट कर लिया हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए। तो अब इसके ऊपर मैं मार्क कर लूँगी ताकि कोई कन्फ्यूज़न ना रहे। तो ये बैक के लिए मार्क किया मैंने और फ्रंट के लिए भी मार्क कर लिया। अब ये जो है यहाँ पर ये जैकेट स्टाइल में आएगा फ्रंट में, तो इसको मैं अंगरखा स्टाइल का ये कटिंग रहेगा लेकिन जैकेट स्टाइल में होगा, ओपन रहेगा ये। तो इसको मैं यहाँ पर मार्क कर लूँगी और इसका सेंटर निकालते हुए पहले मैं नेक का मार्किंग करूँगी। नेक की विड्थ मैंने थ्री इंच और लंबाई जो है सेवन इंच लिया है और एक बॉक्स बनाते हुए गोलाई का वी शेप जो होगा, राउंड वी शेप का मैंने यहाँ पे मार्क किया है। इसको कट करूँगी। अब इसको ओपन करके शोल्डर से नीचे वेस्ट लाइन तक सीधी एक लाइन डाल देंगे। अब इसको लाइन डालने के बाद ये वाला फैब्रिक को अलग कर लेंगे कट करते हुए। हमें सिर्फ ये वाला पोर्शन चाहिए होगा। तो ये अपर पार्ट के कटिंग हो चुकी है। अब मैंने यहाँ पर स्लीव की भी कटिंग कर लिया है। नाइन इंच की लंबाई लिया है मैंने इसको और नॉर्मल स्लीव्स की ही कटिंग किया है मैंने।
अब बचे हुए पूरे लाइनिंग को मैंने डबल फोल्ड करते हुए कॉर्नर से ट्रायंगल शेप में इस तरह रख लिया है, क्योंकि मुझे नीचे जो है अम्ब्रेला शेप में लाइनिंग को अटैच करनी है। तो यहाँ पर मैंने वेस्ट लाइन में जितना फोर्थ पार्ट है जो साढ़े आठ इंच है मेरा, तो उसको मैंने मार्क कर लिया। तो कॉर्नर से जो पॉइंट साढ़े आठ मार्क किया था वहाँ पे टेन इंच का लंबाई आया था। तो इस तरह कॉर्नर से टेन इंच को रखते हुए जब मार्क किया तो इस सर्कल में साढ़े आठ इंच आना चाहिए, जो भी वेस्ट का फोर्थ पार्ट होगा वो आना चाहिए। ड्रेस की पूरी लेंथ जो है 52 इंच की है और 14 इंच की चोली रेडी हो चुकी है। तो नीचे का घेर मुझे 38 का बनाना है, लेकिन मैं लाइनिंग को जो है 3 इंच कम रखूँगी। यहाँ पर 35 इंच की लेंथ के अकॉर्डिंग मैंने ऑलरेडी यहाँ पर मार्क करके फैब्रिक को कट कर लिया। अब इस साइड में फैब्रिक कम पड़ा था तो उसी फैब्रिक को मैंने यहाँ पर ले लिया है। अब सिर्फ ऊपर का ये जो गोलाई है इसको कट करना है, तो इसको मैं कट कर लूँगी और नीचे जो पैच हमने अटैच करनी है उसको भी स्टिच करके इस लाइनिंग को रेडी कर लूँगी।
अब साड़ी के ऊपर इन सभी पार्ट्स को किस तरह कटिंग करेंगे देखेंगे। तो सबसे पहले ये जो हाफ मीटर तक प्लेन फैब्रिक है इसको मैं कट कर लूँगी।
अब इसके बाद यहाँ पर जो एम्ब्रॉयडरी है नीचे की तरफ, यहाँ पे जो फ्रंट जैकेट के लिए हमने कट किया था उसको मैं यहाँ पर लूँगी। ये जो पैचवर्क है इसको सेंटर में लेते हुए ये देखिए एक साइड में आना चाहिए, उस तरह मैंने इसको रखा और इसको मैं कट कर लूँगी। अब इसके ऊपर वाला जो पोर्शन है प्लेन हिस्सा वाला, उसको मैं फ्रंट का जो पोर्शन है यहाँ से कट कर लूँगी। अब यहीं पे आगे की तरफ ये देखिए यहाँ पर 15 बाय 15 इंच की एक फैब्रिक कट कर लूँगी मैं। अब नीचे की तरफ स्लीव्स की कटिंग करूँगी, क्योंकि यहाँ पर एम्ब्रॉयडर्ड वाला जो फैब्रिक है तो इसको वेस्ट ना करते हुए स्लीव का मैं यहीं से कट करके अलग कर लूँगी। हमें यहाँ पर फैब्रिक को बहुत सारा बचा के रखना होगा, उस तरह हमें यहाँ पर कटिंग करनी है, क्योंकि कलियाँ जितना आप इसको बचा के रखेंगे उतनी ज़्यादा कलियाँ निकलेंगी। तो ये देखिए वहाँ पर मैंने कट कर लिया, सिर्फ बैक पोर्शन का जो फैब्रिक बचा था तो उसको मैंने पल्लू की तरफ से यहाँ पर ले लिया है और यहाँ पर पल्लू के यहाँ से इस पोर्शन को कट करके यहाँ पर भी मैं सीधा कर लूँगी। इस पोर्शन को कट करने के बाद पल्लू वाला पोर्शन जो प्लीट एरिया जहाँ से स्टार्ट होता है उनको मैं अलग कर लूँगी दोनों फैब्रिक को। तो अब इन दोनों पोर्शंस को मैं फोल्ड करके यहाँ पर एट लेयर में रख लूँगी। तो ये देखिए ये वाला जो हिस्सा है ये प्लीट का है और नीचे की तरफ ये पूरी स्टोन लगी हुई है और सामने वाला ये पल्लू वाला पोर्शन है, तो इसमें पूरा स्टोन्स लगे हुए हैं। तो ये एट लेयर्स में मैंने दोनों को इसी तरह यहाँ पर ले लिया है फोल्ड करते हुए। तो यहाँ पे जितना आप चाहे कलियाँ निकाल सकती हैं, मैंने यहाँ पर सिक्सटीन कली की निकालनी है। तो सबसे पहले लंबाई को लेंगे, लंबाई जो है थर्टी एट इंच का मुझे बनानी है नीचे का। तो यहाँ पर मैंने इसी तरह सीधा लाइन डालते हुए यहाँ पर मार्क कर लिया और कली की ऊपर वाला जो विड्थ होगा किस तरह मैंने यहाँ पर लिया है उसकी सारी मेजरमेंट मैंने नीचे मेंशन किया हुआ है स्क्रीन पे। तो उसी तरह यहाँ पर थ्री पॉइंट टू आया था, तो पहले मैंने सेंटर निकाला, सेंटर में इसको इस तरह मार्क कर लिया। अब इन पॉइंट्स को नीचे कॉर्नर तक इसको मिला लेंगे।
इसको मिला लिया है, अब इसको कट कर लेंगे। इसको कट करने के बाद ये जो पल्लू वाला पोर्शन को मैंने एट लेयर में जो रखा हुआ है उसके भी एट कलीज मैं इसी तरह इसी मेजरमेंट से कट कर लूँगी और इनकी एक एक कली को मैं जोड़ते हुए इसको रेडी भी कर लूँगी बाद में। अब ऊपर वाला पोर्शन को पहले हम रेडी करेंगे। तो मेन फैब्रिक को सीधा रखा है और लाइनिंग को इसी तरह सेम जैसे मैंने जो जैकेट का नेक बनाया था उसी के हिसाब से वैसे ही ये नेक भी बनाते हुए मैंने यहाँ पर पिनअप कर लिया और इसको पहले नेक के ऊपर स्टिच कर लेंगे। इसके बाद ये अंगरखा वाला जो जैकेट का है उसको भी मैंने लाइनिंग को इस तरह ऊपर रखते हुए स्टिच करनी है। तो ये देखिए, पहले मैंने सीधा रखा मेन फैब्रिक को, उसके ऊपर लाइनिंग को उल्टा रखा और यहाँ से यहाँ तक इसको स्टिच करेंगे। अब इन दोनों को मैंने स्टिच कर लिया। इसका नेक के स्टिच करने के बाद जो फैब्रिक है इसको कट कर लूँगी। अब पूरी नेक पे इसी तरह कुछ कट्स लगाते हुए इस लाइनिंग को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और इसको इस तरह फोल्ड करने के बाद अंदर की तरफ मोड़ लेने के बाद यहाँ पर नेक के ऊपर स्टिच करेंगे और साइड से फैब्रिक ग्लू से पेस्ट कर लूँगी। तो ये जो अंग रखा है यहाँ पर भी मैंने स्टिच कर लिया। इसको भी कुछ कट्स लगाते हुए इस लाइनिंग को अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। जब हम इसको चारों तरफ से स्टिच करेंगे तो इस कॉर्नर पे हमें एक डोरी अटैच करनी है, कुछ इस तरह यहाँ पर रखते हुए पूरा हमें स्टिच करना है चारों तरफ से। इन दोनों में पहले अंदर वाला जो पोर्शन है, प्लेन वाला पोर्शन, इसको रेडी करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर जो 15 बाय 15 इंच का फैब्रिक हमने कट किया था उसके कुछ इस तरह प्लीट्स बनाते हुए इसको रेडी करेंगे। इसकी विड्थ जो होगी, जितना भी शोल्डर होगा आपका उतना एक साइड होगा, तो उससे एक से दो इंच हमें नीचे की तरफ ज़्यादा रखनी है। इसी तरह एक एक प्लीट्स बनाते हुए पिनअप करते जाएंगे।
इसको इस तरह पिनअप करने के बाद प्रेस की मदद से इसको एक बार सेट कर लेंगे। तो इसको मैंने प्रेस की मदद से अच्छे से सेट कर लिया। अब ऊपर की तरफ थ्री इंच का जितना लिया था वो हमें ऊपर रखनी है और नीचे की तरफ थोड़ी सी चौड़ाई इस तरह एडजस्ट करते हुए हमें यहाँ पर स्टिच करना है दोनों तरफ। तो मैंने यहाँ पे स्टिच कर लिया। अब नीचे की तरफ जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इस तरह इसको उल्टा करते हुए कट कर लेंगे। अब ये अटैच करने के बाद हमें इस साइड में जो अंगरखा पैटर्न है इसको अटैच करनी है। तो ये देखिए कुछ इस तरह यहाँ पर सिर्फ शोल्डर और आर्म होल से होते हुए साइड में हमें स्टिच करनी है यहाँ से यहाँ तक। नीचे हमें बिल्कुल स्टिच नहीं करनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसको स्टिच कर लिया। अब नीचे की तरफ क्योंकि हमें ओपन ही था, सिर्फ लाइनिंग को हमने पेस्ट किया था, इसीलिए एक इंच का एक्स्ट्रा फैब्रिक को यहाँ पर फोल्ड करते हुए मैंने अंदर की तरफ तुरपाई कर लिया है और फिनिशिंग दे दिया है यहाँ पे। तो अब बैक पोर्शन को भी मैंने एट इंच का गला बनाते हुए लंबाई में इसको भी रेडी कर लिया है लाइनिंग के साथ अटैच करते हुए, और नेक के ऊपर उरे पट्टी को भी अटैच कर लिया है। ये देखिए यहाँ पे। अब इसकी शोल्डर्स अटैच करेंगे फ्रंट पोर्शंस के साथ। तो पहले जहाँ पे हमने अंगरखा पैटर्न को अटैच किया है उस शोल्डर को इस तरह ये उरे पट्टी को सामने लेते हुए अटैच करेंगे। एक साइड हमें अभी नहीं करनी है। तो ये देखिए जो अंगरखा है वहाँ पे अटैच कर लिया। जहाँ पर प्लीट्स आएंगी उस साइड में बैक साइड का जो पोर्शन है उसके ऊपर ये जो हमने हाफ मीटर का फैब्रिक लिया था, तो यहाँ पर थ्री इंच की विड्थ में मैंने प्लीट्स बनाते हुए इसको इस तरह रखा और बैक साइड के शोल्डर के साथ इसको हमें पहले स्टिच करना है। तो इसको स्टिच करने के बाद हमें जो है फ्रंट के साथ शोल्डर्स अटैच करनी है।
अब मैंने यहाँ पे शोल्डर्स अटैच कर लिया है। ये ऊपर की तरफ कुछ इस तरह दिखेगा। तो ये देखिए यहाँ पे अटैच करके इसको रेडी कर लिया।
अब इसके साथ स्लीव्स को भी अटैच कर लेंगे। स्लीव्स को मैंने लाइनिंग के साथ मेन फैब्रिक को अटैच कर लिया है अच्छे से फिनिशिंग के साथ। तो इसको मैं शोल्डर से जोड़ लूँगी। अब नीचे का घेर जो है इसको भी मैंने रेडी किया है। इसमें मैंने एक पल्लू वाला जो कली है उसको और प्लीट वाले हिस्से का एक कली को इस तरह जोड़ते हुए इन कलियों को पूरे सिक्सटीन कली को बनाते हुए घेर रेडी कर लिया। अब ये पैच वर्क जो है जहाँ पे बीच बीच में एक कली को छोड़ते हुए अटैच कर लूँगी। अब इन कलियों को जोड़ने के बाद ही मैंने ये बॉर्डर अटैच किया है। तो इन पैचेस को पहले पेस्ट करते हुए यहाँ पर स्टिच कर लूँगी।
अब मैंने यहाँ पे स्लीव के ऊपर भी बॉर्डर अटैच कर लिया है। अब ये पैच वर्क भी बच गए थे तो मैंने यहाँ पर इसको इस तरह शोल्डर पे पेस्ट करते हुए फिनिशिंग दूंगी सिलाई के साथ। पूरी गोलाई में हाथ से सिलाई करते हुए फिनिशिंग देनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इसको अटैच कर लिया। अब फिटिंग की सिलाई करेंगे तो फिटिंग की जब सिलाई करेंगे तो यहाँ पर हमें डोरी अटैच करनी है बैक साइड का जो पोर्शन है उसके साथ। फिर हमें उसको जोड़ने के बाद फिटिंग की सिलाई देनी है स्लीव से वेस्ट लाइन तक। तो इसको मैंने रेडी कर लिया। अब नीचे का घेर जो है लाइनिंग के साथ मैंने इसको अटैच करते हुए रेडी कर लिया है। अब इसको जो है ऊपर की चोली के साथ अटैच करनी है। तो लाइनिंग को अटैच करते हुए फिनिशिंग के साथ मैंने इसको रेडी कर लिया। अब जब हम इसको ऊपर की चोली के साथ अटैच करेंगे तो अंगरखा वाला जो जैकेट है इसको छोड़ते हुए हमें सिर्फ ऊपर चोली के साथ अटैच करनी है। ये देखिए यहाँ से बैक साइड से स्टार्ट करते हुए इसको फ्रंट तक इसको पूरा जोड़ लिया है और साइड से भी इसको मैं फिटिंग के साथ रेडी कर लूँगी। तो फाइनल लुक कुछ इस तरह है।